यह देखे आपको नीची प्ले का बटन नजर आ रहा है created from at easy tech आप जब इस पर क्लिक करेंगे तो यह आपकी इस related वीडियो को open करेंगा let's try it और इसने आपको उसी विंडो में शॉट से निकल के वो उसकी complete वीडियो पे जिसका आपने लिंक दिया है वो open कर रहा है hello friends कुछ हफते पहले YouTube ने एक बड़ा अच्छा feature इंट्रोड्यूस करवाया था Shots का hopefully आप सबको भी email receive हुई होगी जिसमें यह बताया गया था कि Shots के अंदर यह feature आ रहा है कि आप अपने Shots के अंदर जो connected वीडियो है जो related वीडियो है आप उसको उसके साथ attach कर सकते हैं इससे क्या होगा कि आपकी viewership बढ़ेगी अभी तक क्या हो रहा था कि Shots से आपकी reach तो बढ़ रही थी लेकिन watch time include नहीं होता था जो के Shots watch करने से आता था वो earned में नहीं include होता इसलिए अब ये feature बहुत फायदे मन्द है क्योंकि अब आप अपने Shots के साथ एक वीडियो attach कर सकते हैं जो उस Shots से related है यानि अब जितने लोग आपके Shots देख रहे हैं उसमें से अगर कोई भी आप click करके उस वीडियो पर जाता है और उसको watch करता है तो आपका वाच टाइम अर्णिंग वाच टाइम आपका calculate होगा लेट से आपकी एक शॉर्ट को एक दिन में 5000 लोग देखते हैं अगर न 5000 में से लेट से 100 या 1500 लोगों ने भी link क्लिक करके आपकी वीडियो पर आए और उसको देखा तो वाच टाइम आपका अच्छा खासा बन जाएगा जो के आपके अर्णिंग वाच टाइम में इंक्लूड होगा और इसको हम कैसे यूज़ कर सकते हैं लेट सी इसके लिए आप अपने यूट्यूब स्टूडियो में आईए यह आपको यह feature की information आरीद चाह रही होगी related videos you can now link another video to your short from your video details so viewers can watch it how it works these are my shots I am opening the first one okay from where you find this option scroll down on the right hand side related videos this one यहाँ पर जाके आपने दूसरी वीडियो का लिंक अटेच करना है जो आप चाहते हैं कि आपका जो audience है जो आपका short viewer है वो उस वीडियो को watch करें जो के short से content related ही है click on edit यह जो मेरे short है यह related है how to create responsive portfolio website in Canva so I will search for this video and I will select the part 1 it is here save the changes click on the short to see if our related video has been linked or not click on it hello friends in this tutorial we will learn how to create free websites in canva play का बटन नजर आ रहा है यह देखे आपको नीचे play का बटन नजर आ रहा है created from at easy tag आप जब इस पर click करेंगे तो यह आपकी इस related video को open करेंगा लेट्स ट्राइट और इसने आपको उसी window में short से निकलके वो उसकी complete video पे जिसका आपने लिंक दिया है वो open कर रहा है यह देखेंगे यह देखेंगे यह मेरी पूरी वीडियो है और जो प्ले हो चुकी है फ्री अकाउंट होल्डर और पेड़ फर्स्ट फॉर लॉग इन तो यह कैनवा अकाउंट यह देख्टोप मेरा काउंट यह देख्टोप मेरा काउंट देखेंगा कि आपकी रीच तो इंक्रीज हो ही रही है शॉर्ट से साथ में आपके जो हैं वाच टाइम में भी इजाफा होगा अगर आप चैनल पे न्यू है तो प्लीज सब्स्क्राइब कर लीजी मेरे चैनल को और शेयर कीजिए अपने फ्रेंड फैमिली के साथ तके और और लोगों को भी एसी इंफोमेशन मिलती रहे हैं डोंट फरकेट तो प्रेस दा बैल इकन तो गेट दो नॉन्टिफिकेशन टाइम लीजी सी यू इन दे नेक्स वीडियो तिल देन टेक केर